कोरोना वायरस संकट काल के बीच में केंद्रीय कैबिनेट की एक बार फिर से अहम बैठक हुई। बैठक में किसान और देश में निवेश को लेकर अहम फैसले लिए गए। सरकार ने कुल 6 फैसले इस बैठक में लिए, जिसमें से 3 किसानों के लिए लिए गए हैं। केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने फैसलों की जानकारी देते हुए कहा कि कृषि को लेकर ऐतिहासिक फैसले किए गए हैं। सरकार ने किसानों की 50 वर्षों से चली आ रही मांगों को पूरा किया। उन्होंने कहा कि आवश्यक वस्तु अधिनियम APAC अधिनियम में किसान हितैषी सुधार किए गए। तो वहीं केंद्रीय कृषि मंत्री ने बताया कि आज कृषि उत्पादन की कोई किल्लत नहीं है और इसीलिए ऐसे समय बंधन डालने वाले कानून की जरूरत भी नहीं थी। इस कानून में निवेश को रोका, इसके कारण निर्यात नहीं बढ़ा। आज इसीलिए इस लटकती तलवार को सरकार ने खत्म किया है और किसानों को अच्छी कीमत मिल पाएगी। उन्होंने कहा कि ये बंधन फिर तब लगेगा जब जब कोई प्राकृतिक आपदा या फिर अत्यधिक महंगाई होगी।
काम है, चाहे वो पशुपालन हो, मछली पालन हो, हर्बल खेती हो, मधुमक्खी पालन हो, इन सब के लिए भी प्रावधान किया गया और इसका निश्चित रूप से आने वाले कल में खेती के क्षेत्र को फायदा होने वाला है। अभी अल्पावधि ऋण कृषकों के पास 8 लाख करोड़ का है, यह आने वाले वर्ष में 15 लाख करोड़ होएगा, इस बात का भी प्रबंध किया गया है। नाबार्ड कृषि के क्षेत्र में 90,000 करोड़ रुपया प्रतिवर्ष निवेश करता था, लेकिन कोविड संकट को देखते हुए इस बार वह 30,000 करोड़ अतिरिक्त खर्च करेगा, यह भी सरकार ने सुनिश्चित किया। स्वामीनाथन साहब की रिकमेंडेशन को माना जाए, ये मांग लंबे समय तक किसानों की रही, लेकिन modi जी ने आने के बाद एमएसपी पर जो लागत पर एमएसपी 50% मुनाफा देकर की जाए, इसको साल में 2 बार घोषित करते हैं। उस दिन खरीफ की एमएसपी घोषित की गई थी और एमएसपी पर भी रिकॉर्ड खरीद आज देश में हुई है और आने वाले कल में भी एमएसपी पर यह खरीद जारी रहेगी।